Sudhi Hindi classes में आप सभी का हार्दिक स्वागत है। आज हम सब समानार्थक शब्द एवं परिभाषा तथा उनके उदाहरण देखेंगे। इसकी परिभाषा है, कुछ शब्द मोटे तौर पर समानार्थक या एकार्थक प्रतीत होते हैं, किंतु उनमें अर्थगत सूक्ष्म अंतर होता है। समानार्थी प्रतीत होने वाले इन शब्दों की सही जानकारी होने पर ही भाषा में उनका उचित प्रयोग किया जा सकता है। इन एकार्थक या समानार्थक प्रतीत होने वाले शब्दों में अर्थगत भिन्नता रहती है। अर्थात समानार्थक का अर्थ होता है कि शब्द जब हम देखते हैं या उच्चारण करते हैं, पढ़ते हैं तो एक समान लगते हैं, लेकिन उनके अर्थ भिन्न होते हैं। जैसे अस्त्र, शस्त्र। अस्त्र किसे कहते हैं? जो फेंक कर चलाए जाते हैं उन्हें अस्त्र कहते हैं, जैसे भाला। लेकिन शस्त्र जो हाथ में पकड़कर चलाए जाते हैं उन्हें शस्त्र कहते हैं, जैसे तलवार। अपराध और पाप, जैसे लोग कह देते हैं अपराध और पाप दोनों में सूक्ष्म अंतर है, लेकिन लोग एक ही में उसका अर्थ लगा लेते हैं। तो अपराध किसे कहते हैं? राजकीय नियमों का उल्लंघन करना अपराध कहलाता है। लेकिन पाप, पाप जो होता है वह धार्मिक एवं सामाजिक नियमों का उल्लंघन करना पाप कहलाता है। अगला है अवस्था और आयु। अवस्था किसे कहते हैं? आयु का एक भाग अवस्था कहलाता है। लेकिन आयु किसे कहते हैं? आयु संपूर्ण उम्र को आयु कहते हैं। अभिमान और अहंकार। अभिमान किसे कहते हैं? अपने को बड़ा दूसरे को छोटा समझना अभिमान कहलाता है। लेकिन अहंकार किसे कहते हैं? अपने गुणों की औचित, औचित्य से अधिक समझना, अपने गुणों को औचित्य से अधिक समझना अहंकार कहलाता है। ये समानार्थी शब्द हैं, लगते एक जैसे हैं। जैसे कहा जाता है कि अवकाश हो गई, अवकाश और छुट्टी, लेकिन इसमें सूक्ष्म अंतर क्या है? तो अवकाश किसे कहते हैं? कार्य के बीच का अंतराल अवकाश कहलाता है। लेकिन छुट्टी क्या हुई? छुट्टी कार्य से मुक्ति जब हमें मिल जाती है उसे हम छुट्टी कहते हैं। इसी तरह अर्चना और पूजा। लोग कहते हैं कि मैंने पूजा अर्चना कर लिया है, लेकिन दोनों में सूक्ष्म अंतर होता है। अंतर क्या होता है? अर्चना किसे कहते हैं? जब धूप दीप नैवेद्य से विधि पूर्वक की जाती है तो वह अर्चना कहलाती है। लेकिन पूजा किसे कहते हैं? पूजा बिना किसी सामग्री के भक्ति पूर्वक की जाती है।
अनुरोध और प्रार्थना। अनुरोध किसे कहते हैं? बराबर वालों से किया जाता है, उसे हम अनुरोध कहते हैं। प्रार्थना बड़ों से की जाती है। प्रार्थना जो है, वह बड़े लोगों से की जाती है, उसे हम प्रार्थना कहते हैं। अगला है अधिक बहुत। अधिक आवश्यकता से ज़्यादा, लेकिन बहुत क्या है? पर्याप्त का बोधक है। खेद और शोक। खेद क्या है? किसी गलती पर खेद होता है। शोक क्या है? किसी की मृत्यु पर शोक होता है। दुख और कष्ट। दुख क्या है? मानसिक या शारीरिक वेदना दुख कहलाता है। कष्ट कष्ट जो है वह शारीरिक असुविधा जब मिलती है तो उसे हम कष्ट कहते हैं। निरीक्षक और परीक्षक। निरीक्षक कौन होता है? जो निरीक्षण करने वाला होता है। लेकिन परीक्षक जो परीक्षण करने वाला होता है उसे हम परीक्षक कहते हैं। उपहार और भेंट। उपहार क्या है? छोटों को दिया जाता है, लेकिन भेंट बड़ों को आदर सहित दिया जाता है, उसे भेंट कहते हैं। पत्नी और महिला। पत्नी जिसके साथ विवाह हुआ हो उसे पत्नी कहते हैं, लेकिन महिला कोई भी स्त्री वो महिला कहलाती है। अगला है आधि और व्याधि। ये ज़्यादा पूछा जाता है, आधि व्याधि। आधि क्या है? जो मानसिक रोग होता है उसे हम आधि कहते हैं, लेकिन व्याधि क्या है? व्याधि जो शारीरिक रोग होता है उसे हम व्याधि कहते हैं। सेवा और शुश्रूषा। सेवा क्या है? बड़ों को जो सेवा की जाती है, बड़ों की सेवा को सेवा कहते हैं, बड़ों की सेवा। और शुश्रूषा, जब रोगियों की सेवा की जाती है उसे हम शुश्रूषा कहते हैं।